सो गाइस पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर आपको ऐसे बहुत ही कम स्मार्टफोन मिलते हैं जिनमें आप 60 एफपीएस का गेम प्ले रन कर सको। लेकिन अभी के टाइम पे क्या है कि सेल वगैरह चल रही है तो डिस्काउंट वगैरह आपको स्मार्टफोन पे मिल जाता है। तो वहाँ पे मैंने काफ़ी ज़्यादा रिसर्च करी भाई फ्लिपकार्ट पे, अमेजोन पे, वहाँ पे मैंने देखा तो मुझे दो तीन स्मार्टफोन ऐसे लगे जो कि हाँ भाई अच्छी गेमिंग आपको प्रोवाइड कराएंगे लॉन्ग टाइम के लिए। वहाँ पे बैटरी डिपार्टमेंट भी काफ़ी अच्छा है, क्योंकि बैटरी अच्छी नहीं होगी तो भाई गेम प्ले तो अच्छा रहेगा ही नहीं। फास्ट चार्जिंग भी आपको अच्छी खासी मिल जाती है। और इन तीनों ही स्मार्टफोन आप यानी एक स्मार्टफोन तो है जिसके अंदर अच्छी कैमरा क्वालिटी मिल जाती है। तो अगर आप जानना चाहते हो कि भाई कौन कौन से बेस्ट स्मार्टफोन है तो वीडियो को बिना स्किप के एंड तक जरूर देखना। और हाँ गाइस, यहाँ पे नंबर थ्री से स्टार्ट करूंगा, धीरे धीरे नंबर वन तक जाने वाले हैं, तो वीडियो को बिना स्किप के एंड तक जरूर देखना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस यहाँ पर आपका जो तीसरे नंबर वाला स्मार्टफोन है जो है कि मोटो जी फिफ्टी फोर। और आप लोगों में से कुछ लोग सोच रहे होंगे कि भाई इसके अंदर तो 40 एफपीएस आता है, 60 एफपीएस तो आता ही नहीं है, लेकिन उसका भी जुगाड़ बताने वाला हूँ। तो भाई यहाँ पे ये स्मार्टफोन उन्हीं यूजर्स के लिए ज़्यादा टारगेट करता है जिनको भाई अपने स्मार्टफोन के अंदर एड्स वगैरह नहीं चाहिए, यानी कोई भी ब्लॉटवेयर वगैरह नहीं चाहिए, क्योंकि ये क्लीन एंड्रॉइड एक्सपीरियंस के साथ आता है। तो इसके मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं। देखो ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड थर्टीन पर रन करता है और काफ़ी लाइट वेट सा स्मार्टफोन है, यानी 8.9 एम एम की थिकनेस है, 192 ग्राम का है और हाथ में काफ़ी हैंडी फील होगा। अब इसके मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं। देखो यहाँ पे आपको मिल जाता है मीडियाटेक का डायमेंसिटी 7020 वाला चिपसेट है। देखो इस चिपसेट में आपको डिफॉल्ट सेटिंग 40 एफपीएस देखने को मिलता है। तो अगर आप इसमें किसी जुगाड़ से 60 एफपीएस कर लेते हो तो भाई ये चिपसेट इतना ज़्यादा पावरफुल है कि काफ़ी अच्छी तरीके से हैंडल कर लेगा और यहाँ पर परफॉर्मेंस से रिलेटेड आपको कोई भी इशू नहीं मिलेगा, यानी हीटिंग इशू वगैरह कोई भी नहीं है। इसी के साथ आपको 6000 एम एच की बैटरी मिल जाती है, 33 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। तो गेमर्स के लिए तो भाई अच्छी बात है, बड़ी बैटरी मिल जाती है। और इसमें आपको जो कैमरा क्वालिटी मिल जाती है वो इस बजट के हिसाब से अच्छी है, यानी गेमिंग स्मार्टफोन के हिसाब से यहाँ पे अच्छी मिल जाती है। यानी इसके बैक में आपको डुअल कैमरे का सेटअप है जिसमें मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का और हाँ याद रखना अल्ट्रा वाइड मिल जाता है 8 मेगापिक्सल का, और इसके फ्रंट में 16 मेगापिक्सल की सेल्फी, यानी इसके बैक कैमरे से आप 1080 में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। देखो डे लाइट और लो लाइट कंडीशन में अच्छे फोटो क्लिक कर सकते हैं because इसके अंदर आपको ओ I S का सपोर्ट मिलता है, जिससे क्या होगा कि अगर आपका फोटो खींचते टाइम हाथ थोड़ा बहुत हिल जाता है तो अच्छे फोटो निकल के आ जाएंगे। इसी के साथ भाई आपको मिलती है 6.5 इंचेस की full H D plus display, 120 hertz का स्मूथ डिस्प्ले और एच डी आर टेन certified है। डिस्प्ले की क्वालिटी मुझे अच्छी लगी और आप सभी को पता है कि मोटो अच्छी क्वालिटी का पैनल यूज करता है, तो यहाँ पर कलर्स वगैरह काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं। और भाई सिक्योरिटी के लिए साइड माउंट फिंगरप्रिंट है, डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाता है, यानी ऑडियो को आउटपुट काफ़ी अच्छा रहेगा। तो भाई इसके अंदर अच्छी बात मुझे ये लगी, यानी twelve G B RAM, two fifty six G B का स्टोरेज है, जिसकी प्राइस आपको पंद्रह हज़ार रुपये मिल जाती है बैंक वगैरह डिस्काउंट लगा के। तो अगर आपको चाहिए भाई गेमिंग स्मार्टफोन हो, वहीं पे कैमरा क्वालिटी भी अच्छी हो, डिज़ाइन वगैरह भी अच्छी हो, तो मेरे ख्याल से इससे अच्छा स्मार्टफोन आपको कोई भी नहीं मिलेगा। सो गाइस यहाँ पर आपका जो सेकंड नंबर वाला स्मार्टफोन है जो है कि tecno pova 5 pro 5G smartphone है। देखो ये स्मार्टफोन अभी के टाइम पे फ्लिपकार्ट पे ओनली आपको बारह हज़ार रुपये के अंदर मिल रहा है, लेकिन अगर कोई भी यूज़र है अभी पैसे नहीं है, बाद में खरीदना चाहता है, तो पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर आप इसको ईजिली बाय कर सकते हैं और इसके अंदर आपको कूपन्स वगैरह मिल जाते हैं जिसको अप्लाई कर सकते हैं। इसके मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं। देखो भाई इसके अंदर मुझे अच्छी बात ये लगी, यानी इसके बैक में आपको एलईडीज देखने को मिल जाती हैं जो कि नोटिफिकेशन गेमिंग के टाइम पे, चार्जिंग के टाइम पे काफ़ी अच्छी जलती हैं। तो इस प्राइस के अकॉर्डिंग मुझे काफ़ी अच्छा लगा। अब इसके मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं। देखो यहाँ पे ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 13 पर रन करता है, यानी नाइन एम एम की थिकनेस है, 220 ग्राम का ये स्मार्टफोन है, यानी भाई हाथ में पकड़ने में काफ़ी अच्छा भारी फील होगा और बड़ा स्मार्टफोन है। तो भाई कुछ लोग कह रहे होंगे कि भाई 60 एफ पी एस वाला स्मार्टफोन तो आप बता ही नहीं रहे, 40 एफ पी एस वाला बता रहे हो। देखो भाई इसके अंदर आप डिफ़ॉल्ट सेटिंग 40 एफ पी एस मिल जाती है एंड जुगाड़ से आप 60 एफ पी एस कर सकते हैं, लेकिन नंबर वन वाले स्मार्टफोन के अंदर आपको 60 एफ पी एस मिल जाती है डिफ़ॉल्ट सेटिंग, उसके बारे में भी बात करेंगे। अब इसके चिपसेट के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर डायमेंसिटी 6080 वाला चिपसेट मिल जाता है जो कि 5G connectivity के साथ आता है। देखो 4 लाख के अराउंड यहाँ पर आपको अंतुतु स्कोर मिलता है, लेकिन इसके अंदर आप किसी जुगाड़ से 60 एफ पी एस इनेबल कर लेते हो तो भाई काफ़ी अच्छी तरीके से मेंटेन कर लेगा, क्योंकि ये एक गेमिंग सेंटर के स्मार्टफोन है। काफ़ी अच्छी तरीके से चिपसेट को ऑप्टिमाइज करा है और यहाँ पर आपको वेपर चैम्बर कूलिंग सिस्टम मिल जाता है, जिससे क्या होगा कि गेमिंग के टाइम पे आपका स्मार्टफोन हीट नहीं होगा, तो परफॉर्मेंस डिसेंट है। इसी के साथ एट जी बी की वर्चुअल रैम ऐड कर सकते हैं, ट्रिपल कार्ड स्लॉट मिल जाता है। अब भाई बैटरी के बारे में बात करें तो भाई पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, सिक्सटी एट वोल्ट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। तो भाई इसके अंदर अच्छी बात मुझे ये लगी, यानी इसमें आपको बाईपास चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है, यानी गेमिंग के टाइम पे अगर आप स्मार्टफोन को चार्ज करते हो तो डायरेक्ट सप्लाई चिपसेट को मिलेगा, जिससे क्या होगा कि आपकी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी हो जाएगी। इसी के साथ अब इसकी डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं। देखो भाई 6.7 इंचेस की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले है, जो कि एक I P L C D panel है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का स्मूथ डिस्प्ले है, टू फोर्टी हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट है और भाई फोर एटी नीट्स की पीक ब्राइटनेस है। डिस्प्ले की क्वालिटी अच्छी लगी मुझे, क्योंकि बड़ी डिस्प्ले है और मीडिया वगैरह कंज्यूम करते हैं तो उसके लिए भी एक डिस्प्ले अच्छी रहेगी। इसके अलावा भाई कैमरा सेटअप के बारे में बात करें तो कैमरे से उतनी ज़्यादा उम्मीद मत रखना, क्योंकि कैमरा क्वालिटी उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है, एवरेज बोल सकते हैं, जिसमें मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का है और 16 मेगापिक्सल की सेल्फी। लेकिन अच्छी बात यह है कि इसके बैक कैमरे से आप 2K तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। कैमरा क्वालिटी एवरेज है। सिक्योरिटी के लिए साइड माउंट फिंगरप्रिंट है, फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलता है। और भाई अच्छी बात मुझे ये लगी, यानी eight G B RAM one twenty eight G B का स्टोरेज है, जिसकी प्राइस आपको इस सेल के दौरान बारह हज़ार रुपये यानी तेरह हज़ार रुपये के अंदर भी मिल सकती है। तो अगर आपका बजट पंद्रह हज़ार रुपये से कम है और उसमें आपको चाहिए एक बेस्ट तगड़ी गेमिंग वाला स्मार्टफोन, तो मेरे ख्याल से इससे अच्छा स्मार्टफोन आपको नहीं मिलेगा, आप इसको कंसीडर कर सकते हैं। तो गाइस अगर आपको इस वीडियो से या फिर इस चैनल से थोड़ी बहुत भी हेल्प हुई है तो भाई वीडियो को लाइक करो एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करो। तो भाई अब बात करते हैं वीडियो के लास्ट स्मार्टफोन के बारे में, जो है कि Infinix zero twenty twenty three five G smartphone है। यहाँ पर आपको एक टर्बो स्मार्टफोन भी मिल जाता है, तो ध्यान रखना। अब इसके मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं। देखो यहाँ पर आपको बैक में प्लास्टिक बॉडी मिल जाती है और एक लेदर डिजाइन के भी साथ आता है। तो डिजाइन वाइज ये स्मार्टफोन मुझे अच्छा लगा एंड इसके अलावा ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 12 पर रन करता है और भाई 8.9 mm की थिकनेस है, यानी 199 ग्राम का स्मार्टफोन है। तो भाई हाथ में काफी हैंडी और हल्का स्मार्टफोन फील होगा। अब भाई इसके मेन पार्ट के बारे में बात करते हैं जो है कि चिपसेट, यानी यहाँ पर आपको मिलता है डायमेंसिटी 920 वाला चिपसेट है जो कि 5G कनेक्टिविटी के साथ आता है। तो इसके अंदर आप 60 FPS तक डिफॉल्ट सेटिंग मिल जाती है, तो गेमिंग एक्सपीरियंस आपका यहाँ पर अच्छा रहेगा और यहाँ पर आपको कूलिंग सिस्टम भी मिल जाता है, जिससे क्या होगा कि आपका स्मार्टफोन हीट नहीं होगा और यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस डिसेंट लेवल की मिल जाती है। पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर आपको ऐसा तो कोई स्मार्टफोन नहीं है। इसी के साथ फाइव जी बी की वर्चुअल रैम ऐड कर सकते हैं, ट्रिपल कार्ड स्लॉट मिल जाता है और पाँच हज़ार एम एच की बैटरी या थर्टी थ्री वोट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं। देखो भाई 6.7 इंचेस की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले जो कि एक I P L C D panel है, 120 ट्वेंटी हर्ट्ज का स्मूथ डिस्प्ले, 240 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट है, पंचोल कटआउट के साथ मिलती है और भाई 500 नीट्स की पीक ब्राइटनेस है। तो डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो मुझे यहाँ पर सही लगी, यानी अच्छे कलर्स आ जाते हैं यहाँ पर डिस्प्ले में, कोई भी शिकायत नहीं है। कैमरा क्वालिटी मुझे इस स्मार्टफोन की बजट के हिसाब से सही लगी, क्योंकि मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का है और 16 मेगापिक्सल की सेल्फी, यानी इसके बैक कैमरे से आप 4K तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। क्योंकि भाई डे लाइट कंडीशन में इस कैमरे से अच्छे फोटो निकल के आ जाते हैं, क्वालिटी वगैरह भी मुझे अच्छी लगी। एंड भाई सिक्योरिटी के लिए साइड माउंट फिंगरप्रिंट है, फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलता है। तो फाइनली प्राइसिंग के बारे में बात करते हैं। तो भाई eight G B RAM one twenty eight G B का स्टोरेज है, जिसकी प्राइस आपको सेल वगैरह देख लेना, डिस्काउंट मिल जाता है तो पंद्रह हज़ार रुपये, नहीं तो इसकी प्राइस सोलह हज़ार रुपये रहती है। अभी फेस्टिवल सीजन चल रहा है तो बहुत से स्मार्टफोन पर डिस्काउंट आपको मिल जाता है। तो गाइस अगर आपको चाहिए एकदम गेमिंग स्मार्टफोन, सिक्सटी एफ पी एस की गेमिंग करना चाहते हैं, यानी अराउंड दो साल तो मिनिमम मान ही लो, तो आप इस स्मार्टफोन को कंसीडर कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर मैंने तीन स्मार्टफोन को सजेस्ट करा आपको, जिनमें आप काफी अच्छी गेमिंग कर सकते हैं। तो कुछ लोग कहेंगे कि भाई आपने तो एक ही स्मार्टफोन बताया जिसमें आप sixty F P S game play कर सकते हैं। देखो जितने भी वो स्मार्टफोन है पिछले मैंने बताए, उनके अंदर आपको इस स्मार्टफोन से अच्छे फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे बैटरी डिपार्टमेंट, फास्ट चार्जिंग, उनका जो चिपसेट है वो काफ़ी अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज करा है, तो सिक्सटी एफ पी एस कर लोगे तो वहाँ पर काफ़ी अच्छे से चल जाएगा, हैंडल कर लेगा। तो अगर आपका फिर भी कोई कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा। तो चलिए वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं और आपसे मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर।